Hello student, तो आज हम चलेंगे SCF by division method, मतलब कि इन दो नंबरों का SCF निकालेंगे by divide method से, तो देखिए 120 लिखेंगे इदर हम, और इदर लिखेंगे हम 192, अब आपको मालम है 1 times 120 बार जाएगा, अब यहाँ पर 2 में से 0 गए तो 2, और 9 में से 2 गए तो 7, अब आपको मालम है जो यह हम यहाँ पर लिखा हुआ है divisor, उसको हम यहाँ पर लिख देंगे, तो 120 लिख दिया, अब 1 times क्या जाएगा, 72, अब आप इसको minus करेंगे तो कितना आएगा, 10 में से 2 गए तो 8, और 11 में से 7 गए तो 4, अब इसका divide हम फिर से divisor से करेंगे, चोकि है 72, अब 1 times क्या जाएगा 1 times क्या जाएगा, 48, अब आप इसको minus करेंगे, तो कितना आएगा, 12 में से 8 गए तो 4, और 6 में से 4 गए तो 2, अब आपको मालम है last divisor कौन सा है, 48, क्योंकि यह अब कटने वाला है, तो 24 के table से 2 times 48, कट हो जाएगा, और जहाँ पर यह cut आया, 0 आया, वो ही आपका क्या होगा डिवीजर आंसर होगा, तो यहाँ पर जो SCF निकल कर आया है, वो निकल कर आया है, 24, वीडियो अच्छी लगी हो, तो लाइक करें, चैनल को सस्क्राइब करें मिलते हैं,